हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज की जो रेसिपी वो एक chutney की है। ऐसी chutney है कि एक की जगह पचास रोटी आप खाएँ, पचास ज़्यादा हो चुके हैं, बट अब एक की जगह चार पाँच रोटी तो खा ही लेंगे। ऐसी chutney है और वीडियो भी ज़्यादा लंबी नहीं है, तो वीडियो में बने रहिएगा, है ना। <laughs> ये मेरे पास चॉपर है, हैंड चॉपर नहीं है, मिक्सर वाला है। हैंड चॉपर भी चलेगा, आप इसे कूट भी सकते हैं। बारह से पंद्रह लहसुन की कलियां ले लेनी है, थोड़े से आपको ले लेने हैं ये आ, क्या बोलते हैं इसको, हाँ, धनिया के पत्ते, हरी वाले। ये देखिए, ये है हरी मिर्च, लगभग सात से आठ डाल दी है, लेकिन आप मॉर्निंग में चिल्लाना मत, उसी हिसाब से डालना, ज़्यादा ना डाल देना, नहीं तो मेरी मतलब क्या बोलूँ मैं, हैं। और ये है मूंगफली के दाने। अब देखिए ये कितना डालना है आपको, पाँच से छः बड़े चम्मच आपको ये मूंगफली के दाने डाल देने हैं। अगर ग्राम्स में देखेंगे तो सौ ग्राम तो ये होंगे ही मूंगफली के दाने। और इसे हम क्रश कर लेंगे। अब मेरे पास जैसा कि मैंने बोला कि ये मिक्सर वाला चॉपर है तो ऑटोमेटिक हो चुका है, लेकिन आपका हैंड चॉपर है तो उस पर कर सकते हैं, या इसकी कुटाई भी कर सकते हैं, दे कूट के दे कूट के उधेड़ दीजिएगा, ठीक है। ये हो चुका है, देख लीजिए, दरदरा होना चाहिए, बाकी कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, दरदरा ज़रूरी है, वरना ये आ, क्या बोलते हैं उस पर, वो क्या बोलते हैं, छोड़ो जाने दो, जो भी बोलते हैं। ये पैन में अब एक से दो चम्मच ऑयल ले लेंगे और ये सारा हम जो बनाया है हमने वो चॉपर में, वो इसमें डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक भी इसमें डाल देना और आपको इसमें कुछ नहीं डालना, यही इस रेसिपी की खासियत है, सच बता रहा हूँ मैं, यही इस रेसिपी की खासियत है। और बस इसे आपको पकाना है लगभग तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे, और हमारी जो chutney है वो बनके तैयार हो जाएगी। जैसा कि आपको सामने दिख रहा है, डिलीशियस भी लग रहा है, आपको लग रहा होगा कि एक रोटी मिल जाए उसके अंदर थोड़ा सा डाल दे और ठूंस लें, तो ऐसा आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर दीजिए, और फिर मिलूंगा एक नए वीडियो नए रेसिपी के साथ, ठीक है। चाकते।